Hello all my friends and lovely subscribers and welcome back to my YouTube channel Compoint और पिशली हम वीडियो में हमने पड़ा था Arrays के बारे में की Arrays होते क्या है So जो भी Data Structure होता है उस पर बहुत सारे Operations Perform भी होते है तो हम इस Specific वीडियो में Operations on Data Structures के बारे में पढ़ेंगे So हमारा पहला Operation है Traversing So Traversing होता क्या है So Traversing is just accessing every single element in the Data Structure अब इसमें होता हम इसमें ये करते है कि जो भी हमारा Array है उसका जो हर एक element है उसको बारी-बारी से बारी-बारी से access करना तो Traversing के अंदर बहुत सी बार छोटे-छोटे processes भी हम हर एक element पे करते है So Traversing की और एक ऐसा example हो सकता है कि just visiting every single element present in the array यानि कि अगर array के अंदर 15 element है तो हर एक element को visit करना इसे भी हम Traversing में बुलाते है Suppose as shown in figure तो जो हमारा pointer है पहले element पे गया उसके बाद में उसके बाद के element पे गया उसके बाद में उसके बाद के element में गया और इस तरह से Traversing operation में हम हमारे सारे operations को visit करते है So Traversing के होते है दो टाइप अब हम कोई भी algorithm जब पढ़ते है जो Traversing operation है इसको हम solve करते है दो टाइप से So जो पहला टाइप है वो होता है by using while loop और जो दूसरा टाइप है उससे हम कहते है by using for loop अब while loop और for loop हमने दो-दो loop लगाए क्यों अब बहुत सी पर हम ऐसे algorithm लिखते है जहां पर हम for loop का इस्तमाल नहीं कर पाते है या फिर नहीं करना चाते है तो ऐसे डाइम पर हम while loop का इस्तमाल भी कर सकते है और इसका vice versa भी तो इसलिए हम दोनों algorithm को पढ़ेंगे तो पहला algorithm है Traversing by using while loop अब जैसा हमने data structure के while loop में पढ़ा है हम यहाँ पर क्या करते है एक k नाम का variable हमने define किया उसको हमने value दे दी lower bound यानि कि यहाँ से जो हमारा k pointer है या फिर जो हमारा k variable है वो lower bound पर पहुँच चुका है यहाँ से हमने step number 3 और step number 4 को repeat करेंगे while loop से और while loop की condition क्या है k is less than and equal to upper bound means यहाँ पर यह हो रहा है कि k की value lower bound है और हम while loop तब तक repeat करेंगे जब तक हमारा k है वो upper bound तक नहीं पहुचता है उसके बाद में हमने जो हमारा kth position पर जो data है element के array के अंदर उसको access किया और उस पर process perform करी और उसके बाद में हमने k को increment कर दिया तो जो यह step number 3 और step number 4 है यह loop में बार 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 एक्जिक्यूट होंगी कब तक? जब तक k upper bound तक पहुचता नहीं है और जैसे ही वो upper bound पे पहुच गया है हम exit हो जाएंगे so while loop के अंदर हमने क्या करा? हर एक data element को visit किया similarly traversing by using for loop और for loop के अंदर initialization, condition and increment सब एक ही code में हो जाता है so सबसे पहले हमने initialization किया k को हमने value दे दी lower bound और उसके बाद में वहाँ पे लगा दिया for loop और incrementation दे दिया by one और उसके बाद में just हमने हमारी process को apply कर दिया data element k पे और उसके बाद में exit अब इसमें क्या होँगा? सबसे पहले जैसी code शूरू हो रहा है वो k is equal to something lower bound पर है उसके बाद में increment by one करता जाएंगा और condition क्या है? k is less than upper bound जब तक हमारी condition होंगी नहीं true तब तक हम for loop में execute होंगे और जैसे हमारी condition true हो जाएंगी हम for loop से बहार आ जाएंगे so friends इस वीडियो में मैंने बताया कि किस तरह से हम traversing करते है और किस तरह से हम दो basic algorithms का इस्तमाल करके traversing को perform करते है इसके बात का जो हमारा operation है वो है insertion operation जो मैं अगली वीडियो में यानि कि कल upload करूँगा so अगर आपको ये वीडियो आई है पसंद do like this video share with your friend and subscribe my channel compoint और अगर आपको traversing related कोई भी problems है तो आप comment section में पूछ सकते है और दोस्तो आज के लिए बस इतना ही have a nice day and हाँ bell icon ज़रूर दबाई है क्योंकि notification ज़रूर ही है हर एक वीडियो की क्योंकि कल मैं insertion पे बीडियो डालने वाला हूँ so दोस्तो good bye have a nice day